दोस्तों टीवी पर यूँ तो कई सारे अच्छे शोज आ रही हैं लेकिन जब बात आती है ना बेस्ट शो की तो उनमें सबसे पहला नाम अभिनेत्री सनाया इरानी के शो इस प्यार को क्या नाम तो और अभिनेत्री दुरुष्टी धामी का शो मधुबाला का नाम ही लिया यह दोनों ही एक्टरोश के शो अपने आप में काफ़े ज्यादा दल्चसप और इंट्रस्टिंग यह कहानी साथ दोनों के शू में किरदार भी काफ़े ज्यादा दल्चस्प थे इन सभी qualities के साथ यह दोनों ही शू टीवी के best शो बन चुके थे लेकिन वहीं अगर बात की जाए कि इन दोनों एक्ट्रोस के शो में से दर्शिकों ने किस एक्ट्रोस के शो को सबसे जदा पसंद किया किसका शो है दर्शिकों का फीवरिट शो तो इन में से किस एक्ट्रोस के शो को दर्शिकों के फीवरिट शो का टैग मिलेगा तो इसी सवाल का जवाब जानने के ल और बेस्ट शो अगर आप भी जानना चाहते हैं इन सभी सवालों के जवाब तो बस बने रहेगा हमारे साथ इस वीडियो के एंड तक और साथे साथ अपने फेवरेट आक्टरुस के लिए आप अमारी वीडियो को लाइक करना तो बिल्कुल न भूलें दोस्तों शुरुवात करते हैं दृष्टी धामी के शो मधुबाला से इनका ये शो कलर्स पर प्रसारित हुआ था जिसमें दृष्टी ने एक ऐसी लड़की मधुबाला का किरदार निभाया था जिसे अपने फेवरेट स्टार आर के बने विवियन डुसेना से प्यार हो जा सब्सक्रा था क्योंकि ये शो एक आम लड़की की जीवन के तरह था तो ईसे दर्शकों ने काफी पसंद किया था और देखते ही देखते ये शो दर्शकों का फेवरेट शो बन गया था वहीं अब बात करते हैं सनाया इरानिक इस प्यार को क्या नामधूं के बारे में तो शो ये स्टार प्लस पर प्रसारित हुआ था जिसके कहानी अर्णव और खुशी कुमारी गुपता की एक प्रेम कहानी है जिसमें खुशी लखनों में रहने वाली एक साधार अंसी लड़की है जो प्यार रुष्टे और विश्वास की शक्ति में ही बिलीव रखती है वहीं वे एक बिजनसमैन है वो एक दूसरे को तो बिलकुल भी पसंद नहीं करते हैं लेकिन बाद में उन दोनों को एक मजबूरी के कारण शादी करनी पड़ती है और इस सीरियल में इस सनाया इवरानी ने खुशी कुमारी गुपता के रूप में और वहीं अरनप सिंग रायज किया है दोनों की यही प्यार भरी कहानी ने दर्शकों का खूब दिल जीता और ये शो दर्शकों का बन गया फेवरेट शो लेकिन दोस्तों वहीं अगर बात की जाए इन दोनों आक्ट्रोस के शोज में से किस आक्ट्रोस का शो है दर्शकों का फेवरेट किस शो को करते है दर्शक सबसे ज्यादा पसंद तो जवाब में केवल और केवल सनाया उरानी के शो इस प्यार को क्या नाम दू का ही नाम सामने आएगा क्योंकि इस शो की कहानी थी एकदम यूनिक जिसमें वो अर्णफ से प्यार नहीं करती लेकिन फिर भी उनके साथ रहती है शो की इसी कहा नोक जोक और प्यार मोहबत वाले सीन्स आज भी दर्शकों के दिलों में कैद हैं वेल दोस्तों आपको क्या लगता है कि इन में से किस आक्ट्रिस का शो है आपके लिए बेस्ट आप हमें अपनी राए कमेंट सेक्शन में कमेंट करके जरूर दीचिएगा और साथ ही टीव